vitamin E का कैप्सूल तो सभी यूज़ करते हैं, लेकिन इन्हें सही तरीके से उपयोग कैसे करना है ये किसी को और पता नहीं होता। तो आज के वीडियो में मैं आपको तीन चार स्टेप कुछ ऐसी ही बताने वाली हूँ कि आपको विटामिन ई के कैप्सूल का उपयोग कैसे करना है। तो आइए मैं आपको फर्स्ट स्टेप बताती हूँ कि आपको विटामिन ई के कैप्सूल का उपयोग कैसे करना है। मैंने यहाँ बॉल ले लिया है एक छोटा सा, जिसमें मैं एक vitamin E का कैप्सूल ऐड कर लूँगी। vitamin E का ऑयल मैंने निकाल लिया है। सेकेंड इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पर ऐड करने वाली हूँ, वो है हनी, डाबर हनी। थोड़ा सा ऐड करूँगी मैं, जितना vitamin E का कैप्सूल है। थर्ड इंग्रेडिएंट में यहाँ डालूँगी हल्का सा रॉ मिल्क। इसे अच्छे से मिलाने के बाद हम vitamin E का कैप्सूल का यूज़ एक इस तरीके से कर सकते हैं। अपने फेस पर पूरी तरह से इसे अप्लाई कर ले और ओवरनाइट रखा रहने दें। आपको कंफर्ट लगता है तो आप ओवरनाइट रखा रहने दें, अदरवाइज़ आप इसे दो घंटे बाद वॉश कर सकते हैं। देखिए vitamin E का कैप्सूल जो है वो हमारी स्किन को ग्लो देता है, हमारी स्किन के दाग धब्बे मिटाता है, हमारी स्किन को निखारता है। देखिए लगाने के बाद ही कैसा नज़र आ रहा है मेरा फेस। ये तो मैंने आपको बताया कि इस तरीके से लगाते हैं। अब मैं इसे वॉश कर लेती हूँ और उसके बाद आपको दूसरा तरीका दिखाती हूँ। मैंने वॉश कर लिया। दूसरे तरीके में मैंने लिया है बॉल में थोड़ा सा एलोवेरा जेल, उसके बाद मैं डालूंगी थोड़ा सा रोज़ वाटर। मैं कुछ तरीके बता रही हूँ आपको विटामिन ई के कैप्सूल का यूज़ करना। थर्ड vitamin E का कैप्सूल मैं ऐड कर लूँगी। यानी कि मेरा कहने का सीधा मतलब है कि आप डायरेक्ट vitamin E का कैप्सूल यूज़ मत कीजिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा होता है। ये तीनों इंग्रेडिएंट मैंने ऐड कर लिए हैं। अब इन्हें अच्छे से मैंने मिला लेना है और इसे अपने फेस पर क्रीमी फॉर्म में लगा लेना है। इसे लगाने के बाद भी आपको ऐसा फील नहीं होगा, चिपचिपा फील नहीं होगा। आप लगाएंगे तो आप इसे ओवरनाइट लगा हुआ रहना देंगे और ओवरनाइट लगा रहने देंगे तो रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे दिखेंगे। आप आपके फेस पर देख सकते हैं रिज़ल्ट। ये मैंने आपको सेकंड एग्जांपल बताया है। अब मैं इसे वॉश कर लेती हूँ।
थर्ड एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर फुल अर्थ लिया है, मुल्तानी मिट्टी, उसके अंदर मैंने गुलाब जल ऐड किया है और एक विटामिन E का कैप्सूल। ये तीसरा तरीका है विटामिन ई के कैप्सूल को उपयोग करने का। अब इसे आप अपने पूरे फेस पर लगा लीजिए। आपको बता दूं, हमने इसमें मुल्तानी मिट्टी ऐड की है तो आपको इसे ओवरनाइट लगा नहीं रहने देना है। आपको इसे 15 से 20 मिनट तक मालिश कर लेना है, उसके बाद वॉश कर देना है। तो ये था विटामिन ई को उपयोग करने का थर्ड उपयोग, थर्ड तरीका। विटामिन ई हमारी स्किन में बहुत ही ज़्यादा ग्लो ला देता है। ये देखिए, मैंने चेहरा वॉश कर लिया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends, bye.